नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल में। और आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो हैं, जो App.xaml file है हमारी App.xaml file, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये क्या है और कैसे काम करती है। App.xaml file जो है वो एक्सटेंड होती है एप्लीकेशन क्लास से। ये देखिए यहाँ पर टैग लगा हुआ है एप्लीकेशन। तो ये अगर हम लोग इसकी कोड बिहाइंड फाइल देखें तो आप लोगों को ये भी दिख जाएगा कि एक्सटेंड हुई है एप्लीकेशन क्लास से। तो इसके अंदर एप्लीकेशन के जितने भी इवेंट्स हैं वो काम करेंगे। तो अगर हम लोगों को हमारा स्टार्टअप पेज जो है वो चेंज करना है तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे वो चीज़ StartupURI, startup U R I main window dot XAML. तो इसका जो फर्स्ट पेज होगा जो हम लोगों को रन करते हैं जब भी हम लोग एप्लीकेशन को, तो ये पेज हम लोगों को दिखाई देता है मैन विंडो डॉट ज़ैमल। अगर आप लोगों को ये चेंज करना हो तो सिंपल यहाँ पर आप लोग जो हैं कोई भी दूसरे विंडो का नाम और यहाँ पर आप लोग चेंज कर सकते हैं। पहली बात समझ में आ गई। अब जित अब हम लोग चाहते हैं कि हम लोग यहाँ से नहीं, हमारी कोड बिहाइंड फाइल से हम लोग जो है वो इसको ऑन करें। तो स्टार्टअप के अंदर आप लोग जो है इसका स्टार्टअप का वो जो टैग है वो हम लोग लिख सकते हैं। जैसे कि हम लोगों ने लिखा विंडो स्टार्टअप, विंडो स्टार्ट। मैंने ये इवेंट जो है वो काम यहाँ पर लिखा स्टार्टअप और विंडो स्टार्ट। तो App.xaml file के अंदर मुझे यहाँ पर एक एप्लीकेशन बनाना हो, मतलब मेथड बनाना होगा, प्राइवेट वॉइड एप्लीके विंडो स्टार्ट, ठीक है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट सेंडर होगा and application start, application start event argument. अब हम लोग एप्लीकेशन को स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर इवेंट आर्ग्यूमेंट लगेगा, startup event argument, startup event arguments और ई इसको दे देते हैं हम लोग। अब हम लोग मैन विंडो का नाम जो फाइल है उसका एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, main window win wind equals to wind object लिख देते हैं यहाँ पर, equals to new main window. Okay, इतनी बात आप, आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। अब इसका title भी लिख देते हैं हम लोग, अगर उसका title जो है wind object dot title first page and Wind object dot show. Okay, अब हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी जो StartupURi है वो क्लास के थ्रू जो है वो सक्सेसफुली रन हो पाई है या नहीं। यस, एग्जैक्टली रन हो पाई है। फर्स्ट पेज यहाँ पर है, हेलो वर्ल्ड मैसेज यहाँ पर है और ये विंडो आप लोगों के सामने शो है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग app dot xaml dot C S file के थ्रू जो है अपनी फर्स्ट विंडो ऑन करना चाहते हैं तो विंडो स्टार्ट यहाँ से ये जो ये जो मेथड है हम लोगों को यहाँ पर अप्लाई करना होगा ताकि हम लोग स्टार्टअप पेज जो है वो यहाँ पर दे सकें। एप्लीकेशन रिसोर्सेज जो हैं उसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जितने ग्लोबल इसकी इस फाइल का सबसे अच्छा फ़ायदा तो ये होगा कि आप लोग ग्लोबल रिसोर्सेज जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये क्लास जो है वो एप्लीकेशन क्लास से एक्सटेंड हुई है। आप लोग यहाँ पर देखिए, तो जितने भी एप्लीकेशन इवेंट्स हैं वो इसमें काम करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ और आप लोगों को इंटरेस्टिंग वीडियोस जो है वो आते रहेंगे। आप, आप लोगों से हम लोग ऐसे ही बात जो है वो करते रहेंगे। आप लोगों को WPF नहीं, हर एक वो टेक्नोलॉजी आप लोगों को सिखाई जाएगी जो कि आप लोगों को आसान भाषा में सीखनी है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।